अले पेनी वाइज तुमने हमाले नीन त्थलापती हाँ इस टैम पे तुमने कौन सी मीटिंग रख ली है मैंने तुम दोनों को एक जरूरी बात बताने के लिए उठाया है दलूली बात कौन थी दलूली बात टाइम आ चुका है हमारी टीम को बड़ी करके उसकी ताकत को आने वाला है हमारी टीम में गोड़ी लाने वाले है वो भी एक नई पूरे के पूरे तीन ओहो दॉल दिला ये तो ने अरे बेवकुब जब तुम्हें पता है नहीं था तो इतने चौक क्यों गये तुम अले वह तो मैंबत फिल के लिए गोड़ी ला एक मॉंस्टर जिसको बाकि सभी बड़े क्रीचर अपना किंग मानते है मैंने तो इसके बारे में कभी नहीं सुना बहुत पहले की बात है जब इंसानों का नामों निशान नहीं था तब गोड़ी ला इस धर्ती पे राज किया करते थे और आज भी उन में से एक मादा गोड़ी ला जिन्दा है जिसका किसी को पता नहीं है वो अपने तीनों अंडों के साथ कही पहाड़ों में चुपी हुई है और उन अंडों में से जो जीव निकलने वाले है वो इस जर्ती के लास्ट और सबसे ज़ादा खतरनाक मॉंस्टर होंगे अरे वाई ये तो बहुत ज़ादा खतरनाक चीज है अगर एक बार वो अंडे हमारे हाथ में आ गए तो हमें दुनिया को तवा करने से कोई नहीं रोख सकता फिल तो फ्लैंकलीन का बत्ता और तिन तेन भी हमाले तमने हाल मान जाएंगे पर तुम्हें कैसे पता वो कहा पर है तुम शायद भूल रहे हो कि मैं अपनी काली श कहता थतला गोड़ जिला बहुत जादा ताकतवर होते है अगर मेरी काली शक्ति में कुछ गडबर हुई तो हम सब मारे जा सकते है चैन से सोना है तो जाग जाओ लॉस सेंटो उसके बीच बीच पहाड़ों में गोड़ जिला को देखा जा चुका है और साइंटिस का अनुमान है कि गोड़ जिला है तो उसके एंडे भी हो सकते है जो शेहर के लिए बहुत जादा खतरनाक है मिलिटरी अपने तैयारी में लग चुकी है तो आप भी सतर्क रहे सावधान रहे आपको मार दू यह क्या बोले जा रहा है शिंचन तु बहुत जादा लाल्ची हो गया है अगर आपको मार दिया तो चौप की टटी कौन साफ करेगा कौन करेगा मतलब तुम दोनों ने मेरे को समझ के क्या रखा है एरे समझना क्या आप हमारे घर के सर्टीफाइड नौकर हो शिंचन तु बहुत जादा बोलने लग गया कल से चौप की टटी तू साफ करेगा एरे नहीं नहीं मुझे काम याद आ रहा है एक मिंटीर को क्या काम हो सकता है एरे वो मुझे सोने जाना है अगर इसको तु काम बोलता है न तो चौप बहुत बड़ा बिजनसमैन है क्य यह चैसे दी और मिल जाएंगे और मुझे नहीं पता वो अंडे कहा पर होंगे लोसेंटोस में बहुत सारे पहाड़े एरे फ्रेंगलीन भी यह फिर आपको पता क्या होता है औरे पता क्या होता है क्या मतलब है भाई मैं एंडे डूड़ने वाला दिखता हो क्या तेरे तेरू कभी करता हो हेलो टूनी औरे फ्रांकली मैं तुम्हें काल करने वाला था क्या बाद कर रहे हैं बहुत खोलाना तो ऑब प्लीज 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 चोप एकदम चोप अगर अभी मुझ खोला ना तो वहाँ आके मारूंगा अच्छा ठीक है तुम ही बोल लो तुमने आज की न्यूज सुनी अंडो के बारे में हाँ हाँ वो गोर्जिला वाले अंडे न हावाई अंडे मुझे लगता है पेनी वाई अब एकदम सही पकड़े हो अब बच्पन से तीरा क्या मतलब है तु अभी भी बच्पन में चल रहा है एरे मेरा मतलब जब मैं इससे भी जाधा छोटा था शिंचन टूनी ने बोला है वो भूतिया पाटी वाला पेनिवाइज नहीं है वो उन अंडो तक वच्छे उससे पहले अपने को वो अंडे ले आने है एरे वो उन अंडो का क्या करेगा अब वो तो मुझे नहीं पता मुझे तो लगता है न पक्का ओमलेट बना के खाएगा नहीं बे शिंचन पागल है क्या गौर्जिला के अंडे के कोण ओमलेट बनाता है एरे फ्रेंकलिन बिया कभी कभी तो वो मुझे खाने की बात करता है फिर भी वो तो एक अंडा है हाँ यार शिंचन इस मामले में तो उसका कोई वरोसा नहीं एरे आज ट्रेंकलिन बिया हो चेंगे सुबे से रात हो गई अभी तक चले ही जा रहे है हम शिंचन बस पहुच गया क्योंकि टूनी ने जो लोकेशन दी थी ना वो यहीं पर खतम होती है एरे फ्रेंकलिन बिया यहाँ पर तो कोई भी दिखाई नहीं दे रहा है अरे उसने खाली पहाड की लोकेशन दी चल शिंचन थोड़ी दर ढूंडवा ले अगर थक जाएगा तो उदर ही बैठ जाई हो बस अरे फ्रेंकलिन बिया मैं तो अभी से थक गया हूँ ठीक है मता खड़े रहे इदर ही अरे फ्रेंकलिन बिया आपकी पीछे तो बिल्लिया खड़ी है अब कौन सी बिल्या ओ अब भे मर भी जा चलो यार घाई फाइनली मर गया अब यह शिंचन रुख या वह मर गया है अरे अब यह क्या आत्मा भी मारेगा उसकी ठीक है तूई यही पे रूक मैं जाके डूंड काता हूँ अरे फ्रेंकलिन भी आप मेरे सत गेम मत किलो आपको पता है मैं डर गया बलाई का तो जमाना ही नहीं रहा मैं तो तेरे को option दे रहा था चल अभी डुनवाने में मदद करवा फिर गाइस वेसे किसी जानवर को नुकसान पहुचाना नहीं चीए अगर आपको खत्रा महसूस हो तब ही आप वो कदम उठाई जो आपको सही लग रहे हो इरे Franklin बेया रुको को मेरे लिए तोड़ा सलो चलो शिंचन ये किसकी आवाज आई इरे Franklin बेया ये तो किसी गोड़जिला को मार रहे है। चिंचन मुझे लगता न यह उननडों की मा होगी ये ले ये ले आस तो यह गोड़जिला अमारे हाथ से नहीं बचेगी अले डॉल दिला नहीं गोड़जिली अभी ये क्या होता है अपनी बक्वास बन करो और इसको मारने में ध्यान दो वा क्या बात है आकिन में यह उतिन प्रेंक्लिन भी जल्दी से जाके इनको रोक लो सिलिंडर में दूरत साइरें इसको मारना छोड़ दे नहीं तो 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 बुरी हालत कर दी है तुम लोग यहाँ पर कैसे आ गए तुम में क्या लगा तो तुम अंडे लेकर चले जाओ गए और हम लोग कुछ करेंगे भी न कर सकते अब यह तीनों अंडे हमाले है हमाले पेजी अंडे इसकी मा को लोटा दे चुपचा वाग्या बात है तुम ने और मैंने मान भी लिया पागल बैट्चे यह तीनों हमारे है और अभी हमें ताकत वर बनने से कोई नहीं रोग सकता अरे वह तो मैंने सर्केस्टिक ल तो मैं छोड़ूंगा नहीं, अब इन सब के लिए बहुत देर हो चुकी है, अब इन सब के लिए बहुत देर हो चुकी है, अगर वो जोकर वापस आ गया तो इस बार मैं उसे नहीं रोक पाऊंगी, तुम इन अपने साथ ले जाओ और इसके हिपाज़त करना, शिंशन एकद दोनों अलग है, दोनों सेफ है, शिंशन चल जल्दी, हमें जल्दी से निकलना पड़ेगा, इस से पहले कि वो पैनीवाइस वापस आई, इस तीसरे अंडे को ढूंड़ते हुए, एड़ी फ्रेंगलिन बिया, मैं आरो पर मुझसे एक वादा करो, कि आप उन तीनों को नह आओ, शिंशन यार गडबड हो गई, वो पैनीवाइस का बच्चा दोन डाले जाने में कामियाब हो गया, एरे फ्रेंगलिन बिया कोई बात नहीं, कम से कम हमने एक अंडे को तो बचा लिया, एक को तो बचा लिया, पर अपन तो तीन लेने आय थे न, एरे फ्रेंगलिन ब या काश आपकी बात सचो, वेसे फ्रेंगलिन बिया हम ये एंडा रखेंगे कहाँ पर, शिंशन अब कहीं न कहीं तो अपने को रखना ही पड़ेगा, फ्रेंगलिन बिया हम इक काम करते इसे अवेंजर के पास लेके चले जाते है, हाँ शिंशन अभी टूनी अपने को सही रास्ता बता सकता है हाँ और यह वेंजर के पास एकदम सेफ भी रहेगा ठीक है चल शिंचन वहीं पर चलते और क्या अरे बेवकूफ हो यहां पर दो ही एंडे कैसे है तुम दोनों में से कोई तो एक अंडा भूल गया है अरे मैं तो लेकर आया था अले नाइने मैं लेते आ प्रक्रिया पूरी हो जाएगे इन में से बच्चे निकल जाएंगे बाहर आते अपनी मां को ढूलेंगे फिर हम क्या करेंगे एक बार बस मेरा जादू कतम हो जाए उसके बाद इनकी मा और बाप दोनों ही मैं होंगा अले तिया बात कले हो तुम अपना देंदल भी तेंकल तकते हो अरे बेखूफ मेरा मतलब है यह मेरे काबू में आ जाएंगे तो फिर अपनी प्रक्रिया शुरू करो वो प्रक्रिय यह वाला अंडा लेके गए है अले याल अब तुमको क्या हो गया अले मैने तोता था के वह आइद गॉल दिला होता ना तो उतके मुं में अपनी कोल दिलिंग की बातल डाल के थन्दी कर लेता वैते भी कितनी गल्मी हो गई यह अतकल बहुकूफ के बहुकूफि रहोगे अबी अपना मूबन करो, वैसे भी सुबह हो गई है, बाहर निकलो, बाहर निकलो, बाहर निकलो, हे शैतानी राजा, इनके आत्माओं को कबूल करो, और इनमे इतनी काली शक्तिया भरो कि ये अच्छाई का रास्ता हमेशा के लिए भूल जाए, ताकि ये मेरे गुलाम बन ज जाओ, काले शैतान की इजाज़त से मैं तुम्हें हुकुम देता हूँ, बाहर आ जाओ, अले पिनी वाइद ये तो तत्ती में बाल आदा है, तो तुमको क्या लगा था, यहां मजाग चल रहा है, अले नहीं तुमको देखके मेल को एटा लगा कि तुम दान्त, इंडिया जान्त में ओधीतन देने जाले हो, तुम्हें मेरी काली शक्तिया डांस, इंडिया डांस का ओडिशन लगती है, अरे यह दोनों गोर्जिला तो बहुत ज्यादा खतरनाक दिक रहे है, यह खतरनाक दिक नहीं रहे है, खतरनाक है, अले वाम मदा आ दिया, आसे हमारी टीम के दो और मेंबर बढ़ गए, अब यह फ्लैंक करेंगा बता हमाले आते हैं नहीं बतेगा, भूलो मत उसके पास आपी भी एक गोर्जिला है, कोई नहीं हमारे पास दो गोर्जिला है, और यह दोनों के दोनों मेरे गुलाम है, जी मालिक बोलिये क्या हुकुम है, जाके इन श चलो मुझे तो कुछ समझी नहीं आ रहा है, शिंशन बस थोड़ी दर बस अपर पहुची गया, और यह तो एक यह अंडा है, बाकी के अंडे कहा पर है, तूनी यारे गडबड हो गई, वो पेनिवाइस बाकी के अंडे ले गया, इसका मतलब वहाँ पे कितने अंडे थे, अरे टोनी भीया, वहाँ पर टोटल तीन अंडे थे, जिसमें से दो पेनिवाइस लेके चला गया, वो दो लेके चला गया, और तुमने कुछ किया भी नहीं, अरे मैं कुछ करने जाता है, उससे पहले ही वो गायब हो गया, अरे वहाँ कितना बड़ा अंडा है, हल्क भोग हल्क ओमलेट खाएगा, अरे हल्क ये गोड़जिला का अंडा है, मुर्गी का अंडा नहीं है, पता नहीं वो पेनिवाइस का बच्चा उन दो अंडों के साथ क्या कर रहा होगा, और भाइस अभी अंडा अचानक से गोड़जिला में कैसे बदल गया, अरे फ्रेंक्लिन भ होता है क्या, शींचैन ये कोई मामूली अंडे नहीं है, ये दुनिया के सबसे आकरी गोड़जिला के अंडे है, इसका मतलब वो दोनों अंडों में से बी बच्चे निकल गए होंगे, शींचैन उन में से निकले तब ये भी निकला है, यहाँ उमर नहीं सा पे तो छोट अच्छे है, फ्रेंक्लिन इसकी मा का पर है, इसकी मा को तो हम लोग भई पर छोड़ा है, वहाँ पर की छोड़ा है, यह जाता है, इतना च्छोटा ये क्या तबाई मचाएगा, और छोटा नहीं वो काफी बढ़ा हो चुका है, अभी तो अंडे में से निकला इतना होने वाला होगा अभी हमारे पास कोई चारा नहीं है यह गोड़्जिला ही उस गोड़्जिला से लड़ सकता है और यार पर अभी तो यह पैदा हुआ है अपन ऐसा कैसे कर सकते और इनकी साइस के साथ इनकी ताक्रते भी बढ़ती है ठीक है फिर ऐसी बात है तो मैं निकलता चल शिंचन फटाफट से एरे रिगो मैं इस चोटु गोड़्जिला को लेके आ रहा हूँ आजा मैं गाड़ी में बैट चुकाओ ठीक है यह मैं आ गया रे चोटु गोड़्जिला जल्दी से उपर आके बैट जाओ ठीक है शिंचन मुझे लग रहा है यह डरे गाईज यार यह तो बड़ा मासुम गोड़्जिला लग रहा है पता नहीं इसको कैसे हराएगा अरे फ्रेंगलिन भी यह वह अभी तक कितना बड़ा हुआ होगा अबे शिंचन तू तो ऐसे पूछ रहा है जैसे मैं भगवान हूँ मैं अभी तो सुबह से तेरे साथ सकता क्यों क्यों कि अगर ऐसी शकल के साथ मैंने आपको बगवान बोल दिया ना तो बहुत जादा ही बोलने लग गया तो आज कल अबे तेरी तारीफ नहीं कर रहा मैं अब देख ले कितना बड़ा है यह तो बहुत ही जादा बड़ा है पर अपना वाला भी तक बड़ा न से दूर आजा अरे क्या बत करें फ्रेंगलिन भी यह हमारा चोटो सा गोड़िला इतना जल्दी बड़ा हो जाएगा अब यह यह सास बहुत का सीरियल नहीं चल रहा है फाइट होने वाली है एरे वो तुम्हें बावनाव में बह गया था गाइस यार अपना वाला गोड़ गोड़िला दोनों आमने सामने आप किसकी तरफ जल्दी से कमेंट करके बताओ तुम मेरे भाईयो हमारी तरफ आजाओ बच जाओगे नहीं मुझे इनके साथ अच्छा लगता है आप अच्छाई की तरफ आजाओ अच्छाई कमजोरी की निशानी है बुराई में बहुत तरफ आजाओ तुम ताकत से बरभूर हो जाओगे भाई आप गलत कर रहे हो मुझे मजबूर मत करो तुम्हें मारने के लिए मुझे अगर इन्हें बचाने के लिए आपको मारना पड़ा तो मैं ये भी करने को तैयार हूँ आज तुम अपने फैसले के वज़े से मरोगे एरे फ्रेंकलीन भी ये लड़ाई शुरू हो गई है शींशन अपने वाले ने तो इसको उठाके फिक दिया एरे फ्रेंकलीन भी ये ड्रैगन गॉडजिला कमनी है इसने वापस से उठाके फिक दिया गाईज ये पता नहीं क्या क्या उठाके मार रहा है एरे फ्रेंकलीन आपना गोड़िवा यहाँ यह इतनी खतरनाक इतनी लाईक बंता है और चैनल को भी ज़रूर से सस्क्राइब कर देना गाइस यहार इनकी नोग जोक तो बढ़ते जा रहे हैं मुझे ड़ लग रहे हैं आसपास का नुकसन पहुंचा दे एरे फ्रेंक लिन भी यहाँ मुझे फ्रेंक्लिन भी अब ये सामने वाला गोड़जिला नहीं बचेगा अब ये तो बिल्डिंग पर चढ़ने की ट्राय कर रहा था फ्रेंक्लिन भी ये इसने बहुत बड़ी जम मार ली अब ये पर चलागा गया फ्रेंक्लिन भी ये मानना पड़ेगा ड्रेंक्लिन भी ये इसने बहुत बड़ी जिला को इस बात का दुख हो रहा है शींचेन अपने भाई को मारने में किसको खुशी मिलती है तो गाईज अभी आपको पता चल चुका होगा कि पेनिवाइस के पस वो दोनों गोडजिला कहां से आए आज जो हमने मारा वो एक ड्राइगन गोडजिला था और इसके बाद मैं फायर गोडजिला को मार चुका उपर उसकी वीडियो मैंने पहले बनाई थी अगर आपने वो अभी तक नहीं देखिये तो उपर आई बटन में मैं उसका लिंक देदूँगा वहाँ से जाके देख सकते हो या फिर आप मेरे चैनल पे जाके भी चेक कर सकते हो तो गाइस के लिए अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करो और जो चैनल पे नए चैनल को सस्क्राइब करो मैं मिलता हूँ आप से पने अगली वीडियो में जैह हिंद